नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार एक बार फिर से Tathagat IAS Academy में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस समय उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती की परीक्षा की तैयारियों में आप लोग व्यस्त हैं और इस समय आप तरह तरह से अलग अलग स्रोतों से आप लोग ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको कैसे भी करके कुछ नए टॉपिक, कुछ नए तथ्य आपको मिल सकें। तो आज हम आपके लिए कुछ computer से जुड़े हुए कुछ तथ्य लेकर के आए हैं जो cyber से भी जुड़े हुए हैं, तो उन्हीं पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। ये आपके लिए बेहद लाभदायक भी साबित हो सकते हैं। तो आज हमारा जो पहला यहाँ पर प्रश्न है कि किस cyber हमले को computer खतरों की श्रेणी में रखा गया है। दोबारा से मैं बोल रहा हूं यहां पर, किस cyber हमले को computer खतरों की श्रेणी में रखा गया है? तो वो है डॉस अटैक। क्या है वो? DOS attack. DOS attack के बारे में कहा जाता है कि इंटरनेट से जुड़ी सेवाओं को ये अनिश्चित काल के लिए बाधित कर देता है, यानी कि अनिश्चित काल के लिए, कोई निश्चित समय नहीं है कि अनिश्चित काल के लिए ये सेवाओं को ठप कर देगा और जब इन्हें दोबारा से ट्रीटमेंट करके जारी किया जाएगा तभी आपको सुविधाएं मिल पाएंगी। उसी तरीके से अगला हमारा प्रश्न है कि कौन आमतौर पर पीड़ित की इंटरनेट पर हर गतिविधि का निरीक्षण करता है और सभी जानकारियां किसी और को भेजता है। कौन आमतौर पर पीड़ित की इंटरनेट पर हर गतिविधि का निरीक्षण करता है और सभी जानकारियां किसी और को भेजता है? तो computer के अंदर जो ये ऐसा काम करने वाला है वह स्पाईवेयर। स्पाईवेयर जासूसी करता है, ये पृष्ठभूमि पर काम करता है और आपकी जितनी भी जानकारियां हैं, आपकी जितनी भी जो उसमें चीजें हैं, उन सबको किसी और को, किसी और व्यक्ति को पहुंचाने का काम करता है, एकत्रित कर लेता है और किसी तीसरे व्यक्ति को पहुंचाने का काम करता है। तो कौन करता है? स्पाईवेयर। उसी तरीके से हमारा अगला प्रश्न है कैस्पस्की, जो कैस्पस्की, मैकाफी, क्विक हील और नॉर्टन, मैं रिपीट कर रहा हूं, कैस्पस्की, मैकाफी, क्विक हील और नॉर्टन जैसे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम किससे जुड़े हैं? तो किससे जुड़े हैं बेटा? वो एंटीवायरस प्रोग्राम से जुड़े हैं। किससे जुड़े हुए हैं? एंटीवायरस प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं कैस्पस्की, मैकाफी और क्विक हील और नॉर्टन जैसे जो हमारे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम हैं, ये बिल्कुल computer में वैसे ही काम करते हैं जैसे इंसानों के शरीर में डब्ल्यूबीसी काम करता है, व्हाइट ब्लड सेल्स काम करते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं, किसी भी तरी-, तरीके के संक्रमण से जूझते हैं। तो उसी प्रकार से ये डब्ल्यूबीसी मान लीजिए हमारे computer का किसको, कैस्पस्की, मैकाफी, क्विक हील और नॉर्टन को, तो ये वायरस का पता लगाकर उसे खत्म कर देते हैं। क्या करते हैं ये? किसी भी प्रकार के वायरस को ये डिटेक्ट करते हैं, पता लगाते हैं और उसको वहीं खत्म कर देते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अच्छे कार्यों तथा देश की सुरक्षा और उसके आर्थिक तथा सामरिक हितों को सुरक्षित रखने के लिए computer या नेटवर्क को कानूनी रूप से हैक करने वाले हैकरों को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार के जो हैकर हैं, जो, अ, राष्ट्र के प्रति समर्पित हैं, राष्ट्र की सुरक्षा, राष्ट्र की आर्थिक हिफाजत और उसकी सामरिक महत्व को सुरक्षित रखने का जो काम करते हैं, जो हैकर हैं इस तरीके के, उन हैकर्स को हम लोग एथिकल हैकर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एथिकल हैकर्स कहते हैं। इन्हें सरकारी कंपनियां अपने यहाँ नौकरी पर रखती हैं और जब ये अपने काम को पूरा कर लेते हैं उसके बाद इनको पेमेंट कर दिया जाता है। तो ये हैकर भारत यानी हमारे किसी भी देश, हमारे भारत के लिए या किसी भी देश के लिए वो देश की सुरक्षा, अखंडता, आर्थिक हित और सामरिक हित को सुरक्षित रखने का काम करते हैं। तो ऐसे कानूनी हैकर को हम लोग एथिकल हैकर कहते हैं। उसी तरीके से हमारा अगला जो प्रश्न है, विश्व का पहला एंटीवायरस प्रोग्राम, विश्व का पहला एंटीवायरस प्रोग्राम जो था उसका नाम था रीपर। एंटीवायरस जो पहला बना था उसका नाम क्या था बेटा? रीपर था। अगला हम लोग देखते हैं, वाईफाई हैकिंग की प्रक्रिया में आमतौर पर किसका उपयोग किया जाता है? यानी वाईफाई हैकिंग की प्रक्रिया में आमतौर पर किसका प्रयोग करते हैं? एयर क्रैक एनजी का। एयर क्रैक एनजी का हम लोग प्रयोग करते हैं। या आखिर एयर क्रैक एनजी करता क्या है? तो वो ये करता है कि ये लिनक्स आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो लिनक्स आधारित जो प्रॉपर जो सिस्टम बनाया गया है वो वाईफाई हैकिंग की जो प्रक्रिया है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो जैसे कि पैरट है, काली है, इस तरीके के हमारे जो वाईफाई हैकिंग की जो प्रक्रिया हैं वो काम करती हैं। उसी प्रकार अगला हमारा जो प्रश्न है, पहला computer वायरस किसे माना जाता है? पहला computer वायरस, अभी हमने क्या पढ़ा था? विश्व का पहला एंटीवायरस, और ये क्या है? पहला computer वायरस किसे माना जाता है? तो उसका नाम है क्रीपर। क्या नाम बेटा? क्रीपर। क्रीपर वही बेल, लताएं इधर उधर फैल जाती है ना, जो बेलें होती हैं ऊपर चढ़ती रहती हैं, शाखाएं बना लेती हैं। तो इसी तरीके से जो पहला computer वायरस है वो उसका नाम है क्रीपर। बेल की तरह, लताओं की तरीके से चारों ओर लिपट जाता है, ब्रांच बना लेता है, और ये बहरूपिया होता है एक तरीके का, अपना खुद का क्लोन बना लेता है। क्या बना लेता है? क्लोन बना लेता है। और क्लोन बना करके computer में एक से दूसरे computer में ये घूमता रहता है, एक फाइल से दूसरी फाइल में घूमता रहता है। आपने किसी भी तरीके की कोई गैजेट को यूज किया तो उनमें भी ये आज आसानी से आ जाता है। तो इस प्रकार से जो पहला computer वायरस है वो हम क्रीपर को मानते हैं। अब देखते हैं हम लोग पहला computer वायरस किसने बनाया। अब ये बात भी आती है कि भाई पहला computer वायरस तो था, पर किसने बनाया? तो ये बनाया था 1971 ईस्वी में बॉब थॉमस ने। किसने बनाया था बेटा? बॉब थॉमस ने इसे पहले, सबसे पहले बनाया था। उसी तरीके से अगला हमारा प्रश्न है, कौन सा पोर्ट और आईपी एड्रेस, कौन सा पोर्ट और आईपी एड्रेस स्कैनर यूजर्स के बीच सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है? तो स्कैनर यूजर्स के बीच जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है वो है angry IP scanner. Angry IP स्कैनर। तो एंग्री आईपी स्कैनर जो है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है पोर्ट और आईपी एड्रेस स्कैनर के तौर पर यूजर्स इसको यूज करते हैं। और black hat and white hat जो हैकर हैं दोनों के लिए ये काफ़ी पॉपुलर माना जाता है। व्हाइट हैट जो अच्छे कामों के लिए हैक कर रहे हैं और ब्लैक हैट जो बुरे कामों के लिए जिसका प्रयोग कर रहे हैं। उसी तरीके से अगला प्रश्न हमारा, सिस्टम और नेटवर्क को वायरस वर्म्स मेलवेयर से बचाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? यानी सिस्टम और नेटवर्क को वायरस वर्म्स मेलवेयर से बचाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? फायर वॉल का प्रयोग करते हैं। वॉल माने दीवार, फायर वॉल का प्रयोग किया जाता है यहां पर। और ये इंटरनेट पे बाहरी यानी आवरण बना लेता है, बाहरी आवरण बना लेता है और किसी भी प्रकार से जो वायरस है या किसी भी प्रकार का इस तरीके के मेलवेयर है उनको अंदर प्रवेश करने की अनुमति नहीं देता है। तो इस प्रकार से हम इस सिस्टम की मदद से, फायरवॉल की मदद से हम अपने सिस्टम को, हम अपने इंटरनेट को और हम अपने गैजेट को भी सुरक्षित रख सकते हैं। उसी प्रकार हमारा जो अगला प्रश्न है वो है cyber अपराध का हेल्पलाइन नंबर। हमारे देश में हेल्पलाइन नंबर जो cyber अपराध का है वो क्या है? One nine three zero, one nine three zero. अगर आपके साथ किसी प्रकार का cyber अपराध हुआ है या किसी भी प्रकार की आपके साथ अनहोनी हुई है तो आप तुरंत इस नंबर को डायल करेंगे, हेल्पलाइन नंबर है, और आप जो वरिष्ठ अधिकारी हैं या सूचना केंद्र है वहां पर उन्हें सूचित करेंगे और वो आपको बताएंगे कि अब आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। हमारा अगला प्रश्न है, CYBER CRIME पर कौन सी धारा लगती है? यानी कि अगर कोई भी cyber अपराध करता है, CYBER CRIME करता है, तो सरकार उस पर कौन सी धारा यानी कानून की कौन सी धारा उस पर लगती है? तो IT संशोधन एक्ट 2008 की धारा 43 सी और धारा 65, धारा 66, धारा 67 और आईपीसी की धारा 268 लगाई जाती है। तो CYBER CRIME पर अगर किसी भी तरीके का कोई व्यक्ति करता है या किसी तरीके का अपराध करता है तो उसके ऊपर 2008 के एक्ट की जो धारा है 43 सेक्शन सी और इसमें बाकी का धारा पैंसठ, छियासठ, सड़सठ और आईपीसी की धारा दो सौ अड़सठ लगाई जाती है। उसी तरीके से cyber आतंकवाद से जुड़ी धारा कौन सी है, यानी cyber आतंकवाद टेररिज्म से जुड़ी हुई या धारा पूछ रहे हैं ये लोग, तो टेररिज्म यानी आतंकवाद से जुड़ी हुई जो कार्यवाही की जाती है वो धारा छियासठ एफ के अंतर्गत की जाती है। किसके? छियासठ एफ है ना, उसके तहत की जाती है। ये गैर जमानती है, इसमें जमानत नहीं मिलती है और उम्र कैद की सजा इसमें सरकार देती है। यानी कानून जो है वो कानून आपको जो है अगर कोई इस तरीके का अपराधी है तो उस अपराधी को उम्र कैद की सजा देती है। हालांकि अगर आतंकवाद से थोड़ा सा कहीं पता चल रहा है कि वो डायरेक्ट आतंकवाद में वो उसका नाम नहीं था या वो मुखिया नहीं था या एक तरीके से उसकी कोई ज़्यादा केंद्रीय भूमिका नहीं थी, तो ऐसे व्यक्ति को जो पूरी तरह से संलिप्त नहीं था लेकिन फिर भी उसमें उसका नाम आया हुआ है और वो थोड़ा प्रूफ भी हो गया है, तो उन दूसरे मामलों में तीन साल की सजा है और पांच लाख का जुर्माना है। यानी कि अगर कोई अली बाबा चालीस चोर वाली बात है कि अगर कोई सरदार है तो उसको तो भाई गैर जमानती है और उम्र कैद है, और बाकी के अगर उसके साथ जो जो भी नॉमिनेट हुए हैं, जो भी जिनका नाम आया है, उनको तीन साल की सजा है और पांच लाख का जुर्माना है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि भारत सरकार लद्दाख में कितने नए जिले बनाने जा रही है? तो भारत की जो सरकार है लद्दाख के अंदर पांच नए जिले बनाने जा रही है और इसका प्रस्ताव भी पूरी तरीके से पारित हो चुका है और डेफिनेटली अब इस पे अमल यानी कार्य होना जो है शुरू हो गया है और भारत सरकार इस पर पांच जिले जो नए बनाने जा रही है उस पर काम कर रही है। अगला प्रश्न है, भारत अमेरिका के बीच महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों पर पहल की दूसरी वार्षिक बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। तो कहां की गई थी बेटा? नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। भारत और अमेरिका के बीच में यह बैठक हुई थी, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों पर पहल के लिए की गई थी। तो ये जो वार्षिक बैठक थी इसे दिल्ली में आयोजित किया गया था। उसी तरह हमारा अगला प्रश्न है, तैंतीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन, यानी कि जो तैंतीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन है वो कहां पर आयोजित किया गया था? तो तैंतीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन बेटा मनामा में हुआ था। मनामा कहां शहर है? बहरीन का है। तो मनामा बहरीन में यह शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। उसी तरह हमारा अगला प्रश्न है कि R twenty one matrix, R twenty one matrix vaccine किस बीमारी की रोकथाम के लिए बनाई गई है? तो R twenty one matrix M vaccine जिस बीमारी के लिए बनाई गई है उस बीमारी का नाम है मलेरिया। यानी मलेरिया बीमारी के लिए आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स नाम से एक वैक्सीन बनाई गई। अभी तक इसके लिए वैक्सीन नहीं थी, हम लारेगो के नाम से टैबलेट्स वगैरह आते हैं या कुनैन है, इन्हीं के जरिए हम बुखार उतारने की यानी कि इसको सही करने की कोशिश करते थे। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो हमने वैक्सीन बना लिया है, R twenty one matrix M vaccine है इसका नाम, मलेरिया के लिए है। और मलेरिया जैसा कि हम लोग जानते हैं कि एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, वो फीमेल मच्छर के काटने से होता है। और अब आप ये सोचते होंगे आखिर फीमेल मच्छर क्यों काटती है एनाफिलीज ये जो है, और ये फीमेल मच्छर ही क्यों क्यों काटते हैं? तो वैज्ञानिकों ने इस पर जो जांच की है और जो पाया है उसमें ये कि इनके गर्भ में पल रहे जो अंडे होते हैं उन अंडों को प्रोटीन उपलब्ध कराने के लिए ये इंसान का खून चूसते हैं, जिससे कि अंडों को बाकायदा प्रोटीन मिल सके या जो भी इनका लार्वा है उसको प्रोटीन मिल सके। तो इस प्रकार से ये जो वैक्सीन बनाया गया है मलेरिया के लिए बनाया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन, कौन सा? चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन किन देशों का संयुक्त मिशन है, यानी कि किन देशों का ज्वाइंट वेंचर है ये? तो वो वेंचर है बेटा भारत और जापान, यानी भारत और जापान मिलकर के चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन मिशन पर काम कर रहे हैं और वहां पर एक संयुक्त मिशन है उस पर काम कर रहे हैं। तो इस पर जो काम किया जा रहा है वो भारत और जापान की एजेंसियां कर रहे हैं। अब इन भारत और जापान की एजेंसीज के नाम क्या हैं? तो भारत की एजेंसी इसरो और जापान की जो एजेंसी है वो है JAXA, J A X A, JAXA. तो इसरो और जैक्सा मिलकर के इस मिशन पर काम कर रहे हैं। वहीं अगला हमारा जो प्रश्न आता है वो है स्पेकुलोसोस थ्री बी क्या है? तो स्पेकुलोसो, स्पेकुलोस थ्री बी पृथ्वी के आकार का ये एक एक्सोप्लेनेट है। ये पृथ्वी से 55 प्रकाश वर्ष दूर है, यानी स्पेकुलोस थ्री बी पृथ्वी के आकार का एक एक्सोप्लेनेट है, ग्रह है, और एक तरीके से पृथ्वी से ये 55 प्रकाश वर्ष दूर है। तो एक्सोप्लेनेट के तौर पे माना जाता है और पृथ्वी से 55 प्रकाश वर्ष दूर है। ये खोजा गया, उनका मानना है कि हमने एक नया ग्रह खोजा है। उसी तरीके से हमारा अगला जो क्वेश्चन है वो है संन्यास की घोषणा करने वाले सुनील छेत्री। कौन? सुनील छेत्री, जो संन्यास ले लिया है, वो किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो सुनील छेत्री जुड़े हुए हैं फुटबॉल खेल से। किससे जुड़े हुए हैं? फुटबॉल के खेल से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने संन्यास की घोषणा की है। उनके नाम बहुत सारे रिकॉर्ड हैं, आप देखेंगे तो पाएंगे उनको। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है कौंडिन्य वन्यजीव अभ्यारण्य। कौंडिन्य वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो बेटा वो राज्य है आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये अपने वनीय जीव जंतुओं के लिए प्रसिद्ध है, वहां के नेचुरल फिनोमेना के लिए प्रसिद्ध है, वहां के इकोसिस्टम के लिए ये फेमस है। उसी तरह अगला जो प्रश्न है सिक्स जी, सिक्स जी यानी कि वही फाइव जी से और सिक्स जी, सिक्स जी यानी सिक्स जनरेशन डिवाइस पेश करने वाला देश कौन सा है? तो नो डाउट वो जापान है। कौन सा देश है? जापान है। जापान का ये जो सिक्स जी यानी सिक्स जनरेशन का जो डिवाइस है वो फाइव जी से बीस गुना बेहतर है। कितना? बीस गुना बेहतर माना गया है, वो फाइव जी से बेहतर काम करता है। उसी तरह हमारा अगला प्रश्न है किस संगठन ने डेविड साल्वाग्निनी को अपना एआई अधिकारी नियुक्त किया है? तो डेविड साल्वाग्निनी को अपना एआई अधिकारी नियुक्त करने वाला संगठन है नासा, जो स्पेस एजेंसी नासा है, उन्होंने डेविड को अपना एआई अधिकारी नियुक्त किया है। उसी तरीके से अगला प्रश्न देखिए, senior national sailing championship 2024, senior national sailing championship boat now, ये 2024 कहां आयोजित की गई? मुंबई में आयोजित की गई थी। कहां पर आयोजित की गई थी? मुंबई में। उसी तरीके से हमारा अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष पर कुशल पेलोड परिवहन के लिए अंतरिक्ष पर कुशल पेलोड परिवहन के लिए चंद्रमा पर पहला railway स्टेशन, चंद्रमा पर पहला railway स्टेशन बनाने की घोषणा किस एजेंसी ने की है? तो वो एजेंसी का नाम है नासा। नासा ने घोषणा की है कि वो अपने पेलोड के लिए, पेलोड को आगे मूव कराने के लिए वो बाकायदा एक वहाँ पर railway स्टेशन बनाएंगे, ट्रैक डालेंगे जिसके ऊपर उनका पेलोड चलेगा, ताकि वो किसी गड्ढे का या किसी चट्टान का शिकार ना हो जाए, किसी वहाँ किसी एक तरह के भौगोलिक गतिविधियों का शिकार ना हो जाए और मिशन फेल हो जाए, ऐसा नहीं चाहते वो, इसलिए वो ट्रैक भी डालेंगे और एक स्टेशन भी बनाएंगे। तो railway स्टेशन बनाने की घोषणा एजेंसी नासा ने की है। अगला हमारा प्रश्न है, विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन प्रदर्शनी 2024। विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन प्रदर्शनी 2024 कहां आयोजित की गई है? तो हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन प्रदर्शनी जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ये रॉटरडैम शहर में आयोजित किया गया था। कहां पर? रॉटरडैम शहर। और रॉटरडैम शहर कहां पर है? नीदरलैंड के अंदर है। तो नीदरलैंड में विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन प्रदर्शनी 2024 का आयोजन किया गया था।